नमस्कार, MH One Prime पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ खुशबू शर्मा। होली की उमंग है, रंगों की तरंग है, मिठाइयों का संग है और ऐसे में आज की ये शाम, आज का दिन, आज का समा खूबसूरत करने के लिए, आनंद से भरने के लिए हम आज के इस उत्सव को, यानी होली के इस उत्सव को महोत्सव में बदलने के लिए आपके बीच में आए हैं। तो मैं निवेदन करती हूं कि आज जो भी समय आप लोगों के पास है उसे दिल खोल कर जिएगा, क्योंकि आज हम MH One Prime की तरफ से ये कोशिश कर रहे हैं कि आपकी ये होली इतनी खूबसूरत रहे, इतनी मदमस्त रहे कि आप कितने सालों की होली को आज के इन पलों में बिल्कुल भूल जाएं। और ये होली यानी आज MH One Prime के साथ जो आप होली मनाने जा रहे हैं वो कई युगों तक आपके जहन में जिंदा रहे। तो चलिए स्वागत करते हैं। आज हमारे साथ तमाम अतिथि मौजूद हैं। सबसे पहले आ, मैं धन्यवाद करना चाहूँगी क्योंकि आज की इस खूबसूरत शाम में बहुत सारे लोगों ने मेहनत की है और बहुत सारे लोगों का सहयोग हमें मिला है जिसके माध्यम से हम ये शो आपके सामने लेकर आ रहे हैं। सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगी Maharaja Agrasen technical education society द्वारा संचालित Maharaja Agrasen institute of technology and management studies का, जिन्होंने आज हमें ये परांगण उपलब्ध करवाया है ताकि हम ये खूबसूरत शाम आप सब लोगों के लिए लेकर आ सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। तमाम मैनेजमेंट के बड़े नाम यहाँ पर मैं बैठे हुए हैं, मैं सबका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और चलिए आज की इस शाम को और ज़्यादा यादगार बनाने के लिए, आनंद से भरने के लिए, होली की मस्ती में आनंद की डुबकी लगाने के लिए हम चलते हैं, शुरुआत करते हैं हमारे इस कवि सम्मेलन की। सबसे पहले मैं अपने अतिथि कवि जो हमारे साथ आज यहाँ उपस्थित हैं उनका स्वागत करना चाहूंगी। एक एक करके मैं उनका नाम लूंगी और हम सब उनका जोरदार तालियों से इस्तकबाल करेंगे, उनका स्वागत करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ आज यहाँ पर हमारे देश के सबसे वरिष्ठ कवि भी कहूंगी और सबसे शानदार कवि भी कहूंगी, यूसुफ भारद्वाज जी। बेहतरीन हास्य कलाकार हैं, बेहतरीन व्यक्तित्व है उनका MH One Prime के माध्यम से होली के शानदार कवि सम्मेलन में बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ते हैं, हमारे साथ हमारे बीच महेंद्र अजनबी जी हैं। वो नाम से अजनबी हैं लेकिन उनके काम से हम अजनबी नहीं हैं। उनकी हास्य कविताएं सुनकर लोग खूब आनंदमय हो जाते हैं। तो हम निवेदन करते हैं कि जोरदार तालियों से हम उनका स्वागत करेंगे। बहुत शुक्रिया, आपने समय दिया और आपकी उपस्थिति यहाँ रही। इसी बीच हमारे बीच में एक ऐसा शानदार नाम जो आ, जिन्होंने शुरुआत बहुत देरी से की, लेकिन यकीन जानिए आज वो कामयाबी के ऐसे शिखर पर हैं जिनके बिना कवि सम्मेलन का कोई भी मंच अधूरा नजर आता है। अनिल अग्रवंशी जी हमारे साथ हैं। जोरदार तालियों से बेहतरीन हास्य कवि अनिल अग्रवंशी जी का MH One Prime पर स्वागत करते हैं। हमारे साथ इसी बीच आ, हमारी आ, महिला कवयित्री शशि पांडे जी हैं। बेहतरीन कवयित्री हैं, शानदार तरन्नुम है, बेहतरीन अंदाज, उनका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और देश के लाडले कवि और हम सबके बहुत ही चहीते दीपक सैनी, उनसे आपका जब तारुफ कराऊंगी, जब आपकी मुलाकात कराऊंगी, तब आप जानेंगे कि वाकई हास्य कवि और हास्य कलाकार कैसे लोगों के दिलों पर छा जाता है। तो हम दीपक सैनी जी का MH One Prime के माध्यम से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और चलिए शाम को और भी रंगीन बनाते हैं। चलो मिलकर करें हुड़दंग हम इस बार होली में, चलो मिलकर करें हुड़दंग हम इस बार होली में, मोहब्बत की चढ़ा लें भंग हम इस बार होली में, और उठाकर लाज का घूंघट कहा राधा ने कान्हा से, चलो जाओ करो ना तंग तुम इस बार होली में। लेकिन अगर मस्ती ना हो, उमंग ना हो, छेड़छाड़ ना हो तो होली अधूरी सी नजर आती है। इस काव्य सफर की शुरुआत करेंगे, आनंद की शुरुआत करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं निवेदन करना चाहूंगी, हमारे साथ हमारे इस कॉलेज मैनेजमेंट के तमाम अतिथि बड़े नाम मौजूद हैं। मैं निवेदन करती हूँ श्री मोहन गर्ग जी से, जो जॉइंट सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी हैं इस संस्थान के, कि वो आएँ और एक एक करके हमारे कवियों का सम्मान करें। तो जोरदार तालियों से हम मोहन गर्ग जी का स्वागत करेंगे। मैं चाहती हूँ कि अंग वस्त्र पहनाकर और पुष्प भेंट करके सबसे पहले यूसुफ भारद्वाज जी हमारे बीच हैं, जोरदार तालियां बजती रहें। और ये अंग वस्त्र पहनाकर और पुष्प गुच्छ भेंट करके हम तालियां बजती रहनी चाहिए। कहते हैं कि भारत में अतिथि देवो भव से बड़ी कोई चीज नहीं है। हमारे बीच अनिल अग्रवंशी जी हैं, जिनका स्वागत मोहन गर्ग जी के पुनीत हाथों से हो रहा है, तो जोरदार तालियों से हम स्वागत करेंगे। बाबा रामदेव जी भी कहते हैं ताली बजाने से स्वास्थ्य अच्छा रहता है, तो इसलिए जितना ज़रूरी हो उतनी तालियां हमें बजानी है। हमारे बीच महेंद्र अजनबी जी का स्वागत करने के लिए मोहन गर्ग जी हैं और स्वागत की ये प्रक्रिया लगातार चल रही है। MH One Prime के माध्यम से शानदार शो आज होने जा रहा है, जिसकी शुरुआत अब हो चुकी है। मैं इसी बीच दीपक सैनी जी का के स्वागत के लिए मोहन जी को कहूंगी दीपक जी का स्वागत करें। जी बिल्कुल, और दीपक जी का ये सम्मान हो रहा है, जोरदार तालियों से उनको हम तालियों के माध्यम से भी सम्मानित करेंगे। नीलम जी से निवेदन करती हूँ कि वो मंच पर आकर हमारी इकलौती कवयित्री शशि पांडे जी हमारे बीच हैं, उनका सम्मान करें। हम हस्ताक्षर कर दें आज के इस कवि सम्मेलन की शुरुआत के लिए। नीलम मैम, मोहन सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने हमें समय भी दिया और आज आप सबकी उपस्थिति ने इस कार्यक्रम को और भी खूबसूरत बनाया। सभी का बहुत बहुत स्वागत और सम्मान इस MH One Prime के माध्यम से होली के इस खूबसूरत कवि सम्मेलन के लिए हम करने जा रहे हैं। और चलिए बिना देरी के हम आपके दिलों की बात समझ रहे हैं कि आप होली के उत्साह में, आनंद में डूबना चाहते हैं और उस मस्ती को महसूस करना चाहते हैं जिसके बिना होली अधूरी रहती है। तो चलिए, समाज में बहुत कुछ हो रहा है, चाहे राजनीति की बात करें, चाहे रिश्तों की बात करें, चाहे तमाम परिवेशों की बात करें, उस पर चर्चा करना, उसके बारे में एक हास्य कवि की क्या राय है, ये जानना बेहद जरूरी है। तो चलिए जोरदार तालियों के बीच हमारे साथ देश के युवा कवि, शानदार कवि, हास्य कवि आ, हमारे बीच और लाफ्टर चैंपियन है दीपक सैनी, जिन्हें मंचों से हम, से हम सुनते हैं और टीवी चैनलों के माध्यम से भी हम उनकी कविताओं का आनंद लेते हैं। जोरदार तालियों से स्वागत करेंगे और निवेदन करेंगे कि वो अपने काव्य पाठ की शुरुआत करें और इस शाम को और खूबसूरत बनाएं। दीपक सैनी।
तालियां एक बार बजा दीजिए जोरदार। Thank you. आजकल क्या है सर, टेंशन का माहौल बहुत ज़्यादा है। आप सबको प्रणाम करता हूँ, कोरोना काल के बावजूद आप इतनी भारी संख्या में मौजूद हो। इतनी टेंशन हो गई कि हंसना हंसाना सर बहुत मुश्किल हो गया है। कोरोना ने पूरी दुनिया में टेंशन दे दी भाई साहब, पूरी दुनिया टेंशन में चल रही है। अच्छा, कोरोना में कैसी कैसी टेंशन आई, मैं एक दो चीज़ें आपको बताता हूँ। मेरा नाम है दीपक सैनी। अच्छा, जब से कोरोना आया तो आजकल क्या हुआ कि इंग्लिश बहुत फैल गई पूरी दुनिया में। क्वारंटाइन, आइसोलेशन, वैक्सीनेशन, आइसोलेशन, पता नहीं क्या क्या हो गया। अब कोई बेचारा गरीब आदमी अनपढ़, उसको पता ही नहीं कुछ। एक आदमी मेरे घर सुबह रोज आता है, बेल बजाता है, कहता है सर सैनिटाइजर चाहिए। मैंने कहा मैं कहाँ से लाऊं? वो अगले दिन फिर आया, बोला सर सैनिटाइजर चाहिए। मैंने कहा मैं कहाँ से लाऊं? अगले दिन उसने फिर बेल बजाया, बोला सर सैनिटाइजर चाहिए। मैंने कहा मैं कहाँ से लाऊं? बोला आप सैनी हो। कोई टेंशन नहीं है भाई साहब। मैं सबको बताता हूँ सर, दिल्ली गर्ग साहब, मैं दिल्ली से बाहर जहाँ भी जाता हूँ, देश के बाहर भी जहाँ जाता हूँ, सबको जाके बताता हूँ कि हम दिल्ली में रहते हैं और हम टेंशन बिल्कुल नहीं लेते। कितनी टेंशन आ जाए भाई साहब, टेंशन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हमारा क्या बिगाड़ेगी? हमने तो टेंशन को मुख्यमंत्री बना रखा है।
भाई वाह <laughs> भाई क्या बात है दीपक, वाह वाह वाह,
अच्छा, मेरा सर किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि किसी पार्टी का मुझसे ही नहीं है। हमारे केजरीवाल जी का तो छह साल से एक ही काम है, सुबह सुबह उठो, नहा धो के शीशे के सामने जाकर डेली एक ही डायलॉग, एक बार दिल्ली पुलिस मुझे दे दो ठीक कर दूंगा इसको, एक बार दिल्ली पुलिस दे दो ठीक कर दूंगा इसको, ठीक कर दूंगा, एक बार दिल्ली पुलिस मुझे दे दो।
आहा वाह आहा
मैंने कहा जी दिल्ली पुलिस भी आपके बारे में यही कह रही है,
भाई वाह भाई वाह,
एक बार दे दो बस। अच्छा, बीमारियां तो खत्म होती हैं, वैक्सीन बनाई हमारे साइंटिस्ट ने, इतनी बढ़िया वैक्सीन के डेढ़ सौ देशों में वैक्सीन जारी है, ऐसे बीमारी खत्म होती है।
आहा
हमारे दिल्ली में केजरीवाल जी ने क्या क्या बड़े बड़े होर्डिंग लगवाए जब डेंगू फैला था, और उस पर लिखवाया डेंगू का मच्छर साफ पानी में भी पनप सकता है, नीचे उनका फोटो। तो क्या हम बिल्कुल टेंशन नहीं लेते सर, बिल्कुल टेंशन नहीं लेते। मैं भी चाइना गया था सर नवंबर 2019 में, कोरोना आने से एक महीने पहले। उन लोगों को क्या इंग्लिश विंग्लिश तो वो बोलते नहीं, हिंदी भी नहीं आती, हिंदी में खाली भाइयों बहनों समझते हैं वो। तो कोरोना फैल गया। अच्छा, हमारा तो क्या, हम लोग तो एक्सप्रेशन देख के बता देते आदमी एक किलोमीटर दूर से आ रहा है, उनको कुछ भी बोलो समझते ही नहीं वो। हिंदी में पानी मांगो नहीं समझते, अंग्रेजी मांगो तो भी नहीं समझते। हम तो एक्सप्रेशन से ही बता देते बीड़ी मांगेगा ये। तो हमारे अलग मामला। तो मैंने एक कल्पना की कविता में कि पूरी दुनिया चाइना से लड़ रही है, देश अपने हिसाब से लड़ रहे हैं, सेनाएं अपने तरीके से लड़ रही है, आज इंसान अपने तरीके से लड़ रहे हैं, वैचारिक तौर पे आदमी लड़ रहा है, लेकिन हमारे देश की सब्जियां भी लड़ रही हैं।
भाई वाह,
मैं चार पंक्तियां खुशबू जी सुनाता हूं आपको।
स्वागत है, स्वागत है दीपक।
पल में बिगाड़ दूंगा पड़ोसी के सीन को, आप सबकी तालियां वाह वाह चाहिए।
ओहो
पल में बिगाड़ दूंगा पड़ोसी के सीन को, देखो पड़ोसी बोला पड़ोसन नहीं बोला।
वाह, हम्म
पल में बिगाड़ दूंगा पड़ोसी के सीन को, झटके हजार दूंगा उस बुद्धिहीन को, मैं बदला लूंगा चाइना से कद्दू यूं बोला, मैं मार दूंगा मोमोज और चाउमीन को।
हम्म भाई वाह, भाई वाह, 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 वाह।
पॉलिटिक्स की बहुत टेंशन है सर, इतनी टेंशन। और हमारे दिल्ली में तो सर सब कुछ उल्टा पुल्टा है, यहाँ जगहों तक के नाम ठीक नहीं है। पुरानी दिल्ली में नई सड़क, नई दिल्ली में पुराना किला, यह सब कुछ उल्टा है।
हम्म। आहा।
मैं एक बार सड़क पे खड़ा हुआ था, एक आदमी आया, बोला भाई साहब ये पंजाबी बाग ईस्ट है क्या? मैंने कहा क्यों?
हम्म।
बोला मेरे मोबाइल पे छप रहा है पंजाबी बाग ईस्ट।
हम्म।
मैंने कहा जहाँ खड़ा है भैया वही तो छपेगा, जीपीएस का जमाना है। बोला सड़क के उस पार जाऊंगा तो क्या छपेगा?
हम्म।
मैंने कहा पंजाबी बाग वेस्ट छपेगा। बोला सड़क के बीच में आऊंगा तो?
हम्म।
मैंने कहा जा फिर सुबह अखबार में ही छपेगा।
<laughs> भाई वाह, भाई बहुत अच्छे।
सब कुछ उल्टा पुल्टा है। पॉलिट-, पॉलिटिक्स की बात की, अभी पॉलिटिक्स की सर बहुत टेंशन है।
हम्म।
मैं देश के कुछ बड़े-बड़े राजनेताओं का आपके मंच पर, MH One के मंच पर प्रस्तुत करूंगा।
स्वागत है, शानदार,
आपको लगे कि वे सारे लोग महाराजा अग्रसेन जी के इस इंस्टीट्यूट में आ गए हो तो आप सबके ताली मुझे चाहिए। एक से बढ़कर एक नेता है।
वाह वाह, क्या बात है भाई, बहुत ही बढ़िया, बहुत खूब दीपक।
एक नेता है लालू यादव, आप सब जानते हैं, बहुत पॉपुलर आदमी है वो।
हम्म। हम्म।
वो हमारा प्रतिनिधित्व करते थे लोकसभा में जब होते थे तो हास्य कलाकार होगा। लालू जी का अपना स्टाइल है बात करने का। एक बार भाषण दे रहे थे, सामने आप जैसे इंटेलिजेंट लोग बैठे हुए थे। लालू जी ने एक घंटे भाषण दिया, लड़के ने एक लाइन में लालू जी को निपटा दिया। लालू जी जैसी माइक पे आए, तब, तब नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी, भाइयों बहनों, भाइयों बहनों, तब बे नरेंद्र मोदी, कब अच्छा दिन आएगा, कब, कब आएगा अच्छा दिन।
आहा। आहा।
नीचे से एक लड़का उठा, बोला जी नौवीं फेल आपका लड़का विधायक बन गया और कितने अच्छे दिन लोगे,
भाई वाह वाह वाह, आहा, भाई क्या बात है, वाह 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 वाह।
और कितने अच्छे दिन लोगे। एक नेता है सर नवजोत सिंह सिद्धू, मैं लाफ्टर चैलेंज 3 में था, हम लोगों को माइक ले जाकर रखना होता था, सिद्धू जी को जोक सुन के हंसना होता था, पर वो हमसे पहले ही भाषण देना शुरू कर देते थे।
हम्म।
और आपको पता है एक बार सिद्धू जी बोलना शुरू कर दें, या तो भगवान रुकवा सकता है या इमरान रुकवा सकता है।
<laughs> भाई वाह,
एक लड़के ने जैसे ले जाके माइक रखा, गुरु मैं कहता हूं तुझ में वो बात है, तू ही है जो सागर को नदी, दशक को सदी बना देगा। दुआ my dear friend, तुझ में वो कला है, नदियां नाले पर्वत झरने गागर सागर।
आहा।
वो बंदा डर गया, बोला जी माफ करो मैं तो माइक टेस्ट करने आया था।
<laughs> भाई वाह, भाई वाह दीपक वाह।
लेकिन सर एक नेता ऐसे ढूंढ के निकाले पूरे देश में जिनका भाषण 3 पीढ़ियां समझ नहीं पाई।
हम्म।
मुझे समझ में नहीं आया, पिताजी को नहीं आया, दादाजी जी भी बिना समझे ही चले गए। मुलायम सिंह यादव, किसी को अगर मुझे तो क्या मुलायम सिंह जी के बेटे को नहीं आता समझ में।
ओहो,
अखिलेश जी से किसी ने पूछा आपके पिताजी ने क्या कहा, उन्होंने जो भी कहा ठीक कहा, क्या कहा ये नहीं पता।
नहीं पता।
अभी पिछले दिनों भाषण दे रहे थे और यही समझ आ रहा था राहुल ने मरवा दिया, इसके अलावा कुछ भी नहीं पता।
हम्म।
उन्होंने जैसे ही भाषण देना शुरू किया, उत्तर प्रदेश का हवाई झंडा,
हम्म। आहा।
हवाई चली गई लेकिन पैन निकाल डायरी पे लिखे जितनी चली हमारे राहुल ने मरवा दी।
भाई वाह वाह वाह, तालियां होनी चाहिए इस बात पे। वाह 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 दीपक, बहुत खूब, वाह भाई बहुत अच्छे।
कुछ समझ में नहीं आई, थोड़ी टीवी की आवाज तेज की, मैंने कहा आप शायद समझ में आ जाए, वो दोबारा शुरू हुए।
आहा। हम्म।
हमारे बेटे अखिलेश उत्तर प्रदेश की चली गई लेकिन पैन निकाल डायरी पे लिखी तो राहुल ने मरवा दी।
भाई वाह, आहा।
मैं पिताजी को ले आया, बोला कि मैंने कहा रक्षा मंत्री रहे हैं देश के, पता नहीं क्या बोल रहे हो, फिर शुरू हुए।
हम्म।
हमारे अखिलेश उत्तर प्रदेश की चली गोली हो पहने के ड्राइवर की तो राहुल ने मरवा दी। पिताजी बोले बेटा टीवी बंद कर दे वरना सबको यही मरवा दे।
<laughs> भाई वाह वाह वाह।
ये सबका अंदाज है। एक तो आवाजें मैं आपको ऐसी सुनाऊंगा जो आपने शायद कभी किसी कलाकार के मुंह से सुनी होगी। बहुत पॉपुलर आवाज है इन दिनों मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी की आवाज। आप सब उनका भाषण सुना है आपने।
हम्म।
आपको लगे कि शिवराज सिंह चौहान जी इस ऑडिटोरियम महाराजा अग्रसेन इंस्टीट्यूट में आ गए तो मुझे तालियों से बताना जब वो भाषण देते हैं। हमारे मध्य प्रदेश के अंदर
आहा।
कोई किसान हो मजदूर हो, सबके लिए हमारी सरकार काम कर रही है। कमलनाथ जी बहुत टेंशन में चल रहे हैं।
भाई वाह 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 आहा आहा वाह।
कमलनाथ जी सरकार बनाना चाहते थे, कमलनाथ जी सरकार बनाना चाहते थे, पर आपके मामा ने बीच में भांजी मार दी।
भाई
सबका अपना अंदाज है।
भाई दीपक बहुत खूब है।
एक और आवाज है बहुत पॉपुलर, हमारे देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी की आवाज सुना है ना सर आपने राजनाथ सिंह जी का भाषण?
हम्म, भाई नया कलेवर है, वाह वाह।
मेरे बहुत पसंदीदा नेता है वो। आपको लगे कि राजनाथ सिंह जी यहाँ पर आ गए हो तो उनका भाषण सुनना। राजनाथ जी भाषण देते हैं लोकसभा में। <clears throat> अध्यक्ष महोदय, मैं कहना चाहता हूं कि जहां तक प्रश्न पाकिस्तान का है तो पाकिस्तान से कश्मीर पर अब कोई बात नहीं होगी, बात यदि होगी तो पीओके पर होगी।
आहा। वाह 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 वाह, क्या बात है, आहा।
सबका अपना अंदाज है, लेकिन एक आवाज है इन दिनों जो पूरी दुनिया में गूंज रही है, हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की आवाज।
हम्म। जी।
उनका भाषण सब लोग सुनते हैं, जो पसंद करता है वो भी सुनता है, जो नहीं करता वो दो बार सुनता है।
हम्म। <laughs> सच कहा, सच कहा।
बहुत पॉपुलर आवाज है सर। अभी मोदी जी ने, हमारा सर किसी पार्टी से कोई लेना देना, जैसा दिखता है हम वैसा लिखते हैं।
क्या बात।
मैंने चार पंक्तियां मोदी जी के ऊपर लिखी थी जब कश्मीर का इशू मोदी जी ने सोल्व किया, तो मुझे लगा कश्मीर का पूरा इतिहास लिखना चाहिए, तो चार पंक्तियों में मैंने पूरा कश्मीर का इतिहास लिखा है।
हम्म।
यहाँ पर यूथ बैठा हुआ है, हमारे सीनियर लोग भी बैठे हैं, प्रोफेसर साहब बैठे हैं। आपको लगे कि कश्मीर का पूरा इतिहास मात्र चार पंक्तियों में आ गया, तो मुझे एक एक तालियां नरेंद्र मोदी जी के लिए चाहिए।
हम्म।
सुनिएगा। देश तो आजाद हुआ और जिंदाबाद हुआ, जलता रहा तिरंगा कश्मीरी लैंड में।
हम्म। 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 हम्म।
देश तो आजाद हुआ और जिंदाबाद हुआ, जलता रहा तिरंगा कश्मीरी लैंड में। भारत हो मुर्दाबाद और पाक जिंदाबाद, यही धुन बजती घाटी के हर बैंड में।
हम्म।
जन विश्वास जगा, भावी इतिहास जगा, और देश सौंप दिया मोदी जी के हैंड में।
क्या बात है,
सत्तर बरस से कलंक थी जो धारा वह मोदी ने उखाड़ फेंकी सत्तर सेकंड में।
क्या बात है, वाह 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 दीपक, वाह दीपक, वाह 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 वाह।
तो मोदी जी अगर आपके इस प्रोग्राम में आते, होली के प्रोग्राम में MH ONE PRIME के महाराजा अग्रसेन जी के कॉलेज में आते, तो वो किस तरह से बात करते? सर एक डेढ़ साल से प्रोग्राम प्रोग्राम बिल्कुल नहीं थे, कोरोना की वजह से सारे घर में पड़े हुए थे। तो ऐसा भी हो सकता है मोदी जी की निकालूं, देवगौड़ा की निकल जाए <laughs> क्योंकि प्रैक्टिस छूटी हुई है। मोदी जी आते और कैसे भाषण देते हैं आपके बीच में?
स्वागत, स्वागत है दीपक।
भाइयों बहनों,
आहा।
मेरे देश में एक परंपरा है, कविता की परंपरा, कला की परंपरा, और उस परंपरा को जीने वाले, उसका निर्वहन करने वाले तमाम कवि और कलाकार आज इस मंच पर मौजूद हैं।
हम्म। हम्म।
और ये जो चैनल है ना, ये मेरे नाम पर ही बना हुआ है, मोदी है नंबर वन।
भाई वाह, भाई वाह, भाई वाह।
तो आप मुझे बताइए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, कवि सम्मेलन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
होना चाहिए,
कवि सम्मेलन होना चाहिए, हर चौराहे पे होना चाहिए और कवियों को इतना मोटा लिफाफा भी देना चाहिए।
होना चाहिए।
तो मेरे साथ हाथ उठा करके दोनों मुट्ठी बांध करके बोलिए भारत माता की, भारत माता की।
जय, जय।
बहुत बहुत लोग कर रहे हैं। एक छोटी कविता अंतिम सुनाकर अपना स्थान लेता हूं।
जी जी।
कल मेरा टेलीफोन बजा, मैंने जैसे ही रिसीवर उठाया उसमें से एक बाला का मधुर स्वर आया।
हम्म हम्म।
सर देखना कोरोना के बाद कवियों की क्या हालत है। हम लोग नेताओं पर हंसाते हैं, पुलिस पर हंसाते हैं, पर अपने ऊपर हंसा कर दिखाते हैं। कल मेरा टेलीफोन बजा, मैंने जैसे ही रिसीवर उठाया उसमें से एक बाला का मधुर स्वर आया। उसने पूछा दीपक सैनी बोल रहे हैं? मैंने पूछा कौन? बोली फौरन लीजिए लोन। मैंने पूछा कौन? बोली फौरन लीजिए लोन, अब पैसों के लिए मत निर्भर रहो किसी भी रिश्तों पर, लोन लीजिए आसान किश्तों पर। मैंने कहा इसके लिए मुझे क्या करना होगा? बोली बस एक फॉर्म भरना होगा, घर के कागज रखवा देना या किसी पढ़े लिखे कवि का अंगूठा लगवा देना। मैंने कहा यह सब हो जाएगा पर लोन कितने का पास हो पाएगा? बोली सर वैसे तो हमारा बैंक कवियों को पांच सौ रुपए तक लोन देता है।
भाई वाह, भाई वाह।
बोली सर वैसे तो हमारा बैंक कवियों को पांच सौ रुपए तक लोन देता है, पर कोई टीवी पर आ चुका हो तो सात सौ भी ले सकता है। मैंने कहा जी मैं टीवी पर आता हूं, अनेक कार्यक्रमों में जाता हूं, मेरा सात सौ रुपए का लोन पास करा दो। बोली गारंटी किसकी? मैंने कहा अनिल अग्रवंशी जी की। बोली सर इनकी तो खुद ही राह भटकी पड़ी है, तीन सौ रुपए लिए थे, पचास पचास की तीन किस्त अटकी पड़ी है।
भाई जोरदार तालियां, वाह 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 भाई क्या बात है।
मैंने पूछा महेंद्र अजनबी जी की चलेगी? बोली सर हमारा बैंक कितना रिस्क नहीं ले सकता, महेंद्र जी ने अनिल जी की दी हुई है,
हम्म हम्म।
एक आदमी दो की गारंटी नहीं दे सकता। मैंने पूछा लोन नहीं देना था तो फोन क्यों करती है? बोली सारे कवि डिफॉल्टर हो तो उसमें मेरी क्या गलती है। बस कवियों को डिफॉल्टर सुनते ही रिसीवर मेरे हाथ से छूट गया।
भाई वाह,
मैं नींद से जागा, सपना टूट गया। बिस्तर पर आंखें मलता हुआ सोचने लगा कि यदि ये बेहुदे व फूहड़ कार्यक्रमों का दौर ऐसे ही चलता जाएगा तो अच्छे कवि को पांच सौ रुपये लोन मिलना तो दूर, लोन के लिए फोन भी नहीं आएगा। लोन तभी अगले पल विचार आया, तभी अगले पल विचार आया कि महाराजा अग्रसेन कॉलेज जैसा संस्थान जब भी कोई हमारी संस्कृति पर अपने बाण चलाएगा तो महाराजा अग्रसेन कॉलेज जैसा संस्थान हर बार संजीवनी बनकर आएगा।
क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह वाह, क्या बात है भाई, बहुत खूब,
बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, और आप सबको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद।
क्या बात है भाई, बहुत खूब दीपक। और मुझे उम्मीद है आपको दीपक जी का काव्य पाठ पसंद आया होगा, तो एक बार जोरदार तालियों से हम उनका अभिनंदन करेंगे, उनका स्वागत करेंगे। तो चलिए, होली की मस्ती, होली की तरंगे इसी तरह चलती रहेंगी, क्योंकि बिना मस्ती के, बिना होली के आ, मस्ती के ये होली का त्यौहार बहुत अधूरा सा नजर आता है। हालांकि कोरोना के इस समय में आ, बहुत सारी बंदिशें हैं, पाबंदियां हैं, लेकिन वो सिर्फ फिजिकली हैं, लेकिन हमारा दिल जिससे मिलता है उससे मिलने में कोई पाबंदी नहीं है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब लोग भी खूब एंजॉय कर रहे होंगे और MH One Prime पर ये जो शानदार कवि सम्मेलन हम आपके लिए लेकर आए हैं होली की मस्ती को लेकर, उसका भी आप आनंद के साथ आपको अनुभूति हो रही होगी। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और होली की मस्ती को और दुगना करने के लिए अब चलते हैं। कहते हैं कि होली वृंदावन और मथुरा में इतने शानदार तरीके से मनाई जाती है और एक दृश्य हम याद करते हैं जब राधा जी, कान्हा, गोपियाँ, तमाम ग्वाले एक साथ वृंदावन की कुंज गलियों में होली का आनंद लेते हैं, होली की मस्तियों में पिचकारी लेकर घूमते हैं। ऐसे में ज़रूरत होती है होली के कुछ शानदार मुक्तकों की, होली की रसीली बातों की, और उसके लिए एक ऐसा खूबसूरत लहजा, एक ऐसी खूबसूरत आवाज़ हमारे बीच में है जिन्हें शशि पांडे के नाम से जाना जाता है। शानदार कवयित्री हमारे बीच में उपस्थित है। मैंने
MH One Prime का सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और महाराजा अग्रसेन इंस्टीट्यूट का भी आभार करती हूँ और तमाम यहाँ पर बैठे हुए सभी जो श्रोतागण हैं उनका आभार व्यक्त करती हूँ और मंच पर सुसज्जित हमारे वरिष्ठ उनका नमन करती हूँ उनको और उनका आशीर्वाद चाहती हूँ कि मैं उनके बीच में पहली बार हूँ। और जैसा कि दीपक जी ने अभी बताया और इसके पहले इनकी चिंता थी कि धूप बहुत ज़्यादा है और वो पहले ही काले हैं, तो कई बार दीपक जी अपने आप को मलिंगा भी बुलाते हैं, तो आप यहाँ पर उनकी अनुभूति भी ले सकते हैं। मलिंगा मेरे साथ बैठे हुए हैं और आपको पहला नज़ारा आपको पहला नज़ारा ऐसा दिखेगा कि सूरज होते हुए भी चांद खिलाया है। वो मेरे पड़ोस में देखिए चांद भी खिला हुआ है, हालांकि मैं खुद, मेरा नाम चांद है, शशि है। अ, अभी दीपक जी की कुर्सी धंस गई थी, इतने बेहतरीन इन्होंने Comedy सुनाई, हास्य व्यंग किया कि इनकी कुर्सी तक धंस गई। तो मैंने एक बार अभी हाल ही में लिखा कि मेरे दिमाग में आई बात कि आ, कहते हैं कुर्सी चली गई, कुर्सी चली गई नेताओं की, तो मेरे दिमाग में आया कि ठीक है नेता तो आते जाते रहते हैं, लेकिन मेरे समझ में नहीं आया कुर्सी कहाँ जाती है। कहते हैं कुर्सी चली गई, तो मुझे समझ में आया कि कुर्सी कहाँ जाती है। तो मेरा ये सवाल था कि आखिर नेता तो बदलते रहते हैं पर ये कुर्सी छूटती तो कुर्सी कहाँ जाती है।
स्वागत है शशि, स्वागत है, बहुत खूबसूरत।
तो इसका <laughs> इसका जवाब नहीं मिला। चलिए मैं चार लाइनों से अपना परिचय देती हूँ। मन को जो लगे प्रिय उसे प्रियदर्शी कहते हैं, मन को जो लगे प्रिय उसे प्रियदर्शी कहते हैं, उर में जो बसी हो उसे उर्वशी कहते हैं, उर में जो बसी हो उसे उर्वशी कहते हैं।
आहा, आहा,
यूं तो चाहते हैं उसे हर धर्म के ही लोग, यूं तो चाहते हैं उसे हर धर्म के ही लोग, जो है दूर से चमके उसे ही शशि कहते हैं, जो है दूर से चमके उसे ही शशि कहते हैं।
आहा, भाई क्या बात है भाई, अच्छा है, वाह वाह वाह, बहुत खूब भाई, वाह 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 वाह।
और यहाँ पर यूथ बैठा हुआ है तो मैं यूथ को, युवा मन बैठा हुआ है तो उनको चार लाइनें समर्पित करती हूँ, सुनिएगा।
कि तुझ दीवाने सा दीवाना अच्छा लगता है, तुझ दीवाने सा दीवाना अच्छा लगता है, तेरा दिल में बस जाना अच्छा लगता है।
आहा। हम्म।
तुझ दीवाने सा दीवाना अच्छा लगता है, तेरा दिल में बस जाना अच्छा लगता है। जब भी रूठूं मैं प्यार से मना लेना, जब भी रूठूं मैं प्यार से मना लेना, मुझे हर दम तेरा मनाना अच्छा लगता है, मुझे हर दम तेरा मनाना अच्छा लगता है।
हम्म। क्या बात है। सारी सारी महिलाओं की बात आपने कर दी, सभी महिलाओं को रूठना और फिर किसी के द्वारा मनाना अच्छा लगता है।
जी। जी जी बिल्कुल।
बहुत बहुत स्वागत है शशि, वाह।
और होली का मौका है तो सीधी सी बात है कि होली के गीत के बगैर तो होली होती ही नहीं है, तो मैं एक होली का गीत रखती हूँ आपके सामने, सुनिएगा। एक बार जोरदार तालियां बजा दीजिए, मुझे मन मिले और मेरे गीत में भी आपकी तालियों का साथ मिलेगा तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मुझे लगेगा कि आप तक मैं पहुँच रही हूँ।
स्वागत है शशि जी।
सुनिएगा। होली खेलूंगी, होली खेलूंगी अब के रसिया, ना मानू कोई तेरी बतियाँ।
आहा। क्या बात है भाई, वाह।
होली खेलूंगी अब के रसिया, ना मानू कोई तेरी बतियाँ।
आहा।
होली का त्यौहार ऐसा होता ही है कि कितना कोई रोके और जो होली खेलने वाला मन है वो रुक नहीं पाता है।
क्या बात है, वाह, स्वागत है।
तो सुनिएगा। कोई संग ना सहेली, मैं तो चल पड़ी अलबेली। कोई संग ना सहेली, मैं तो चल पड़ी अलबेली। देखो रंगों की हेरा फेरी, देखो रंगों की हेरा फेरी, देखो मच रही ठेला ठेली। मैं तो मानूंगी, ओ मैं तो मानूंगी ना रसिया, ना मानू कोई तेरी बतियाँ।
क्या बात है। आहा, वाह वाह वाह।
होली खेलूंगी अब के रसिया, ना मानू कोई तेरी बतियाँ। तेरे प्यार में मैं होली, तेरे प्यार में मैं होली, तेरे प्रीत से चुनरी गीली। तेरे प्यार में मैं होली, तेरे प्रीत से चुनरी गीली। तेरे प्यार का रंग छाया, तेरे प्यार का रंग छाया, तेरे नजरों से भंग पीली। मोहे टोको ना, ओ मोहे टोको ना आपके रसिया, ना मानो कोई तेरी बतियाँ।
क्या बात है भाई, वाह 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 वाह, आहा।
होल मोहे टोको ना आपके रसिया, ना मानो कोई तेरी बतियाँ। लेकिन आपका वाह वाह तो मिल रही है, लेकिन आपकी तालियां नहीं मुझे मिल रही है।
क्या बात है
तालियां मिलेंगी तो जी।
भाई, तालियां जरा बजती रहें। बिल्कुल।
रंगी हूँ जब से तेरे रंग, मुझ पे कोई चढ़े ना रंग।
आहा।
रंगी हूँ जब से तेरे रंग, मुझ पे कोई चढ़े ना रंग। तुझसे मिली हूँ मैं जब से, फीके हो गए सारे रंग।
आहा।
तुझसे मिली हूँ मैं जब से, फीके हो गए सारे रंग। मुझे रोको ना, मुझे रोको ना आपके रसिया, ना मानू कोई तेरी बतिया, मुझे रोको ना आपके रसिया।
आहा। क्या बात है भाई, तालियां बजते रहे। वाह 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 वाह। होली के गीत के बिना अधूरा है होली का त्योहार। वाह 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 वाह, आहा वाह
बहुत बहुत धन्यवाद खुशबू जी। और एक अंत में मैं गीत रखती हूँ, सुनिएगा, इसके बगैर तो शायद मेरी होली की जो मेरा जो होली का काव्य पाठ है वो अधूरा रहता है।
जी।
आप जैसे खुशबू जी ने कहा कि आपकी तालियों का साथ मिलना चाहिए, तो बिल्कुल मुझे तालियों का थोड़ा सा अभाव लग रहा है, तो आपकी तालियां ज़रूर मुझे मिल, मिलती रहनी चाहिए। तो सुनिएगा, मैं अगला गीत आपके सामने रखती हूँ।
जी, स्वागत है, स्वागत है शशि जी।
होली के त्योहार में है छाए ऐसा रंग, होली के त्योहार में है छाए ऐसा रंग, झूमे है सब मस्ती में पीहो जैसे भंग, जोगीरा सारा रा रा रा, जोगीरा सारा रा रा रा।
आहा। आहा।
होली और चुनाव ने भरे हैं सारे रंग, होली और चुनाव में चूँकि होली का तो मौसम है ही है और देश में कहीं ना कहीं चुनाव का मौसम भी रहता है, तो दोनों मिलकर के कुछ अलग ही रंग ला देते हैं माहौल में। तो रखती हूँ, सुनिएगा। होली और चुनाव ने भरे हैं सारे रंग, होली और चुनाव ने भरे हैं सारे रंग, सब मिल साहिब को करे हैं सारे तंग, जोगीरा सारा रा रा रा, जोगीरा सारा रा रा रा। अभी किसानों का जो आंदोलन चल रहा है वो ख़त्म होने के नाम पर नहीं है, तब रखती हूँ, सुनिएगा।
स्वागत है, स्वागत है।
नेता और दलाल सभी चमके अपनी चाल, नेता और दलाल सभी चमके अपनी चाल, बीच फंसा किसान है समझे सारी चाल, जोगीरा सारा रा रा रा, जोगीरा सारा रा रा रा। तड़प कर मफलर छूटा, मेरा इशारा समझ गए होंगे, तड़प कर मफलर छूटा छूटा खांसी रोग, तड़प कर मफलर छूटा छूटा खांसी रोग, मोदी है कसरत करत देखो उनका योग, जोगीरा सारा रा रा रा, जोगीरा सारा रा रा रा।
<laughs> भाई वाह
नेताओं को देख अब गिरगिट है हैरान, नेताओं को देख अब गिरगिट है हैरान, रंग बदलना देखो तो, रंग बदलना देखो तो ज़्यादा है आसान, जोगीरा सारा रा रा रा, जोगीरा सारा रा रा रा।
वाह, क्या बात है, वाह वाह वाह, अच्छा है, वाह
और लास्ट की लाइनों में मुझे पता है आप लोग तालियां ये जो बज रही हैं उससे कहीं ज़्यादा बजेंगी, लास्ट की लाइनें रखती हूँ, सुनिएगा।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
गारी से ही उपजे कलह कष्ट और मीच, गारी से ही उपजे कलह कष्ट और मीच, बात बने ना गारी से, बात बने ना गारी से, लाठी डंडा खींच, जोगीरा सारा रा रा रा, जोगीरा सारा रा रा रा।
आहा भाई वाह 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 वाह, क्या उपाय है, वाह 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 वाह।
होली है और बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को होली की, और आप सब लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें और ये कोरोना का जो काल है हमारे यहाँ से ये काल ख़त्म हो। और एक बार फिर से MH1 के सभी दर्शकों को, सभी श्रोताओं को बहुत बहुत होली की मुबारकबाद देती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया। शशि पांडे जी हमारे साथ यहाँ उपस्थित थी, शानदार होली का गीत सुनाया, बहुत रंगों की बात की, राजनीति की बात की, रिश्तों की प्यार बात की, उन्होंने मधुरता की बात की, उस मधुरता की बात की जो आजकल के समाज में कहीं ना कहीं छूटता हुआ सा, फेड होता हुआ सा नजर आ रहा है। लेकिन यकीन जानिए कवियों की यही कोशिश है कि होली का उत्साह, होली का आनंद और प्रेम आपके और हमारे बीच में सदैव बना रहे। और इसी को लेकर आज की ये शाम, आज का ये दिन खूबसूरत, ये जो माहौल है ये महाराजा अग्रसेन के इस खूबसूरत प्रांगण में आज सजाया गया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद एक बार पुनः मैं कॉलेज के तमाम, अ, जो मैनेजमेंट के लोग हैं उनको देना चाहती हूँ कि उन्होंने आज इस शाम को रंगीन बनाने में, इस समा को खूबसूरत बनाने में हमारा सहयोग किया है। बढ़ते हैं आगे और रुख करते हैं देश के उस ऐसे बेहतरीन कवि का। यकीन जानिए ज़्यादा मैं इसलिए नहीं बोलूँगी क्योंकि, अ, कहते हैं कि सूरज को, अ, जुगनू की रोशनी से कोई मतलब नहीं होता, वो कैसे एक सूरज को रोशनी दिखा सकता है। तो चलिए मनोहार की बात करते हैं, देश में जो चल रहा है हाहाकार उसकी बात करते हैं, लेकिन उसी के साथ साथ होली की बात करेंगे, पिचकारी की बात करेंगे, रंगों की बात करेंगे, ठहाकों की बात करेंगे। हमारे बीच दिल्ली से अनिल अग्रवंशी जी मौजूद हैं, जोरदार तालियों से स्वागत करेंगे। है तो हरियाणवी अंदाज, लेकिन आप जानते हैं कि हरियाणा जब हास्य पर उतरता है और उनकी हर बात में किस तरह से हास्य झलकता है, तो उनके काव्य पाठ से जानेंगे। एक बार जोरदार तालियों से अनिल अग्रवंशी जी का स्वागत करते हैं।
आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक बार जोरदार तालियां बजाओ और हरियाणा की मस्ती के साथ चार पंक्तियां बताता हूं कि चेहरे पर हंसी और दिल में खुशी होती है, सही मायनों में यही जिंदगी होती है। और हंसना किसी इबादत से कम नहीं, किसी और को हंसा दो तो बंदगी होती है, किसी और को हंसा दो।
क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह, आहा आहा,
हरियाणा की बात कर रहे थे, होली की बात कर रहे थे। होली की मस्ती अलग है। होली पिछले साल की होली की मेरे को तमाम घटनाएं याद हैं। मैंने देखा भाई साहब, तीन लड़कियां बस स्टैंड पे खड़ी और एक मन चला उनको देखता हुआ जा रहा, घूरता हुआ जा रहा, वो ऐसे ही इस अंदाज से गुजर, घूर रहा उनको।
हम्म,
उन्हें देखा जैसे ही वो पत्थर पे पैर लगा और नीचे आके पड़ा। अब तीनों लड़कियों का कमेंट सुनिएगा साहब। पहले लखनऊ वाली, ओहो मन की दयालु, चोट तो नहीं लगी बेचारे को। अब दिल्ली वाली, बदतमीज कहीं का। अब हरियाणा की, और ताड़ ले अपनी बुआ ने।
<laughs> सही वाह,
ये हमारे हरियाणा की मस्ती है। हरियाणा की बात ही अलग होती है।
आहा,
हमारे महेंद्र भाई पहले गुटखा बहुत खाते थे और होली पे मस्ती अलग ही होती है भाई साहब। मैं चार पंक्तियां पढ़ता हूं, सुनिएगा। कि हाथों में लेके रंग मुंह गुटके से भर लिया।
स्वागत है। ओहो
होली कैसे मनाई पिछली बार इन्होंने, कि हाथों में लेके रंग मुंह गुटके से भर लिया, होली के दिन चौराहे पे कमाल ये किया, एक लड़की गाना गा रही रंग दे तू गेरुआ।
ओहो,
कुछ लोग समझ गए।
भाई वाह भाई वाह,
एक लड़की गाना गा रही रंग दे तू गेरुआ, जो मुंह में था गुटका।
आय हाय भाई वाह, आय हाय,
बाकी ताली आपकी आनी चाहिए साहब। ये महेंद्र जी थे हमारे, मस्त आदमी बिल्कुल। और होली के दिन भाई साहब भांग पी लेते हैं लोग, भंग चढ़ जाती है कई बार।
आहा।
दीपक सैनी के भंग चढ़ गई पिछली बार। हास्य का कवि है, वीरस का बन गया। बोला सत्ता मेरे हाथ में सौंप दो, हालात बदल दूंगा। लुगाई ने एक कान पे दिया, बोली पहले पजामा बदल ले, सुबह से उल्टा पहना हुआ है।
अभी तक बेचारे की लुगाई नहीं है, वो ढूंढता हुआ घूम रहा है कई सालों से, एक नहीं मिली उसे।
दो चार दिन पहले की बात बता रहा हूं भाई साहब, शिवरात्रि थी। हमारे दलों की भी विशेष बात हो जाती है। मेरे पास केजरीवाल जी का फोन आया, आता रहता है भाई साहब, कभी मोदी जी का कभी केजरीवाल जी का। देखते हैं वो देश में किससे बात करनी है। मेरे हाँ मेरे पास खुशबू, हाँ बधाई क्या आता है मेरे पास, चिढ़ क्यों रहे हो?
ओहो आहा, बहुत बधाई आपको।
तो मेरे पास फोन आया भाई साहब केजरीवाल जी का, बोले यार अनिल दिल्ली में एक लाख कैमरे लगवाऊंगा। मैंने कहा क्यों? कह रहा यार जिसका मन करता वही चाटा मार के निकल जाता है।
भाई बहुत अच्छे, भाई बहुत अच्छे।
भाई ये कोई जरूरी थोड़ी ना है, दलों की बात अलग होती है साहब। अभी शिवरात्रि को मैं जल चढ़ा रहा शंकर भगवान पे, ओम नमो शिवाय ओम नमः शिवाय। एक आया हमारी सोसाइटी का, बोला ओम शिवाय ओम शिवाय। अरे मैंने कहा मंत्र तो पूरा बोल। बोला नमो नहीं बोलूंगा।
भाई वाह, क्या सटायर है। आहा आहा,
चाहे सोनिया गांधी चाहे शंकर भोला नाराज हो जाए, सोनिया जी नाराज नहीं होनी चाहिए।
हाय,
विशेष बातें हो जाती हैं। लेकिन हमारे देश में कुछ ऐसे भी लोग हैं, यूसुफ जी अब तो थोड़े बुजुर्ग हो गए, जवानी के टाइम पे इनका भी अलग रोप था। मेरे को याद है एक दिन की घटना भाई साहब, बता रहा हूं मैं। ये एक होटल के अंदर कॉफी पी रहे, ये बैठे हुए, एक चीनी बैठा हुआ, एक पाकिस्तानी बैठा हुआ। पाकिस्तानी ने कॉफी खत्म करी, हवा में कप उछाला, ठा ठा, जिस कप में एक बार कॉफी पी लेते हैं दोबारा नहीं पीते, हम पाकिस्तानी हैं।
ओहो आहा,
चीनी ने कॉफी खत्म करी, कुर्सी उछाली हवा में, ठा ठा दो गोली मारी, जिस कुर्सी पे एक बार बैठ जाते हैं कॉफी उस पर दोबारा को, उसके साथ उस कुर्सी पे कॉफी नहीं पीते। यूसुफ भारद्वाज जैसी कॉफी खत्म करी, एक पाकिस्तानी के ठा, एक चीनी के ठा, जिसके साथ एक बार कॉफी पी लेते हैं
भाई वाह, भाई क्या बात है, वाह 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 वाह, भाई बहुत अच्छे।
दोबारा। तो ये वो मस्त लोग हैं भाई साहब।
आहा आहा आहा,
अब पंद्रह दिन से मेरे को कॉफी पे बुला रहे हैं घर पे, मैं भाई साहब गया ही नहीं, मैंने कहा ठा ठा ना कर दे। लेकिन हमारी मैनेजमेंट के लोग अलग है, हमारे सर बैठे हुए हैं, जब से आया हूं जब से एक ही बात कह रहे हैं, अनिल भाई क्या पियोगे?
भाई वाह, आहा,
मैंने कहा कुछ नहीं, चाय पी लेते हैं भाई साहब, चाय पी लेंगे। हम चाय पीने लगे, इनके चाय में मक्खी पड़ी, और मैंने कहा भाई साहब आपके चाय में मक्खी पड़ी है। बोला पड़ी रहने दे साली, कितना पी लेगी। तो अभी थोड़ी देर पहले यहाँ धूप निकली हुई थी, खुशबू जी, खुशबू जी हमारे, आप देख रहे हो ना खुशबू जी को, अभी थोड़ी देर पहले यहाँ धूप निकली हुई, कह रही मैं धूप में शूटिंग नहीं करूंगी, काली हो जाऊंगी।
भाई बहुत अच्छे, वाह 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 वाह, भाई अनिल जी,
मैंने कहा पड़ी रहे, कितनी काली हो जाएगी। एक बार जोरदार तालियां बजाए साहब।
भाई क्या बात है, वाह वाह वाह।
बहुत सारी बातें ऐसी हो जाती हैं। कुछ हमारे बीच में हमारे मित्र बंधु सब बैठे हुए हैं, और हरियाणा की मस्ती अलग होती है। अभी एक लड़का भाई साहब इतनी खुंदक में, यहाँ कॉलेज का वो बैठा, वो क्या नाम है, रमेश, हाँ ये रमेश, अभी मैं मेरे को मिला रास्ते में, मैंने कहा कहाँ? कह रहा कॉलेज जा रहा हूँ। मैंने कहा तू गुस्से में क्यों है? कह रहा कुछ नहीं भाई साहब, सौ रुपए पेट्रोल कर दिया। तो मैं ना गुस्सा किस बात का, तो पेट्रोल पंप पे गया, वो बोला भाई साहब कितने का डाल दूं? बोला कुछ नहीं, मेरे को तो दस रुपए का दे दे, छिड़क के आग लगानी है।
<laughs> भाई वाह, भाई वाह, भाई वाह, भाई अच्छा है, अच्छा है।
लोग गुस्से में इतने रहते हैं, लेकिन दोस्तों हंसना हंसाना आदत है मेरी, अपना बनाना आदत है मेरी, लोग तो मुंह फेर के चल देते हैं, आवाज दे के बुलाना आदत है मेरी, आवाज दे के बुलाना आदत।
हाँ भाई क्या बात है, आहा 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 आहा, वाह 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 वाह, भाई तालियां बजती रहे, वाह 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 सर।
तालियां बजती रहे, मैं बता दूंगा कब रोकनी है। कि इस बार इश्क ऐसा हुआ रोना आ गया, एक बार ताल के साथ, ऐसी ताल नहीं, इस बार इश्क ऐसा हुआ रोना आ गया, हाथों को दिन में आठ बार धोना आ गया, कल जिसका हाथ चूम के आया था शाम को, उसकी रिपोर्ट में सुबह कोरोना।
ओहो, आहा,
तालियां खुल के बजाओ दोस्तों, एक बार पता चले होली का उत्सव है साहब, क्या बात है।
वाह वाह भाई तालियां, वाह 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 वाह, आहा,
बहुत मस्ती के साथ आप सुन रहे हो तमाम लोग, लेकिन मैं बेटियों के लिए भी चार पंक्ति। देखो साहब दोस्त, हमारे देश में बेटियों को मारा जाता है, गर्भ में मार देते हैं छोटी बेटियों को।
हम्म,
ये होली का कार्यक्रम है, होली का कार्यक्रम है तो त्योहार का कार्यक्रम है, और त्योहार हमारी बेटी, हमारी बहन, हमारी माताओं के बिना पूरा नहीं होता।
क्या बात है, वाह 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 वाह,
चार पंक्तियां कहता हूं कि फीके सब त्योहार सभी सावन बसंत होंगे, राखी बंधी कोई भी कलाई नहीं होगी, अगर बेटियां नहीं होगी तो।
आहा, आय हाय, आहा, वाह,
कि फीके सब त्योहार सभी सावन बसंत होंगे, राखी बंधी कोई भी कलाई नहीं होगी, और कन्यादान का महान पुण्य भी मिलेगा कैसे, घर से जो बेटी की विदाई नहीं होगी।
आहा, क्या बात है, वाह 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 वाह, आहा,
कि कन्हैया का गुणगान किस मुख से करेंगे, जो राधा भी ना होगी, मीराबाई भी ना होगी, और कोख में ही घर मार देंगे हम बेटियों को, तो जन्म को देने वाली माई भी ना होगी, जन्म को देने वाली माई भी ना होगी।
आहा, आय हाय आय हाय भाई वाह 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 वाह, भाई अनिल जी बहुत शानदार, जिंदाबाद, वाह वाह वाह, आहा,
लेकिन आज बेटियों को गर्भ में मारा जाता है साहब। चार पंक्तियां बेटियों के लिए और कहता हूं कि इसे बेटा बना पालो तो ये इतिहास छू लेगी, करो विश्वास बेटी पर तो ये विश्वास छू लेगी, कभी जीवन में बेटी को नजरअंदाज मत करना, जरा से पंख खोलोगे तो ये आकाश छू लेगी, जरा से पंख खोलोगे।
स्वागत है। हम्म हम्म हम्म, आहा, भाई क्या बात है, वाह वाह, आहा, वाह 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 वाह, तालियां तालियां थोड़ी जोर से आए, मुखर होकर आए, आहा।
देश में हमारी बेटियों ने गोल्ड मेडल जीते, पिछली बार देश की इज्जत बचाई हमारी बेटियों ने, आदमी नहीं लाए लोहे का सरिया तक, जो लाई लुगाई लाई वहां से। उसी दिन केजरीवाल साहब ने दिल्ली में एक बयान दिया, मैं भी बचपन से लड़की बनना चाहता था,
हम्म। <laughs> भाई वाह, भाई वाह,
मुझे मोदी जी ने रोक दिया। पता नहीं लोग कहां कहां से कैसी कैसी बातें लाते हैं साहब। लेकिन एक अंतिम हास्य कविता पढ़ता हूं, समय की सीमा है।
भाई वाह, आहा,
एक छोटा बच्चा है, होली की मस्ती में साहब देखिएगा कि बच्चे का दिल कितना बड़ा है। सुनिएगा कि कल अचानक सूर्य भगवान से मुलाकात हुई, छोटा बच्चा कह रहा है, और आप देखिए उसका दिल कितना बड़ा है।
हम्म, आहा, स्वागत है सर, वाह वाह वाह,
सुनिएगा एक नई कविता कि कल अचानक सूर्य भगवान से मुलाकात हुई, बच्चा कह रहा छोटा, क्योंकि पृथ्वी घूम रही थी इसलिए चलते चलते बात हुई।
आए हाय, आहा आहा, वाह वाह वाह,
साहब एक एक पंच पर आपका ध्यान चाहूंगा, ये युवा पीढ़ी बैठी है साहब, आप मोबाइल छोड़कर थोड़ा ध्यान कीजिएगा, मजा आएगा आपको। कि कल अचानक सूर्य भगवान से मुलाकात हुई, क्योंकि पृथ्वी घूम रही थी इसलिए चलते चलते बात हुई।
हाय हाय,
चरणों में प्रणाम करके मैंने पूछा, हे सूर्य देव, आकाश में घूमने का क्या आपका एक ही रूटीन है?
हम्म, हाय हाय, वाह, क्या सवाल है,
साहब देखिए, हम उस भगवान को याद नहीं करते तब जाके कहीं ये विपदाएं आप देखते हो कि देश में आती हैं, कहीं भयंकर बाढ़ आती है, क्योंकि हम उनको भूल गए जो पर्यावरण हमारा था। ये पर्यावरण के साथ साथ प्रेरणा वाली कविता भी है, हास्य के साथ साथ।
क्या बात,
ये कल अचानक सूर्य, हम आज घर में क्वारंटाइन हो गए, बोर हो गए, लेकिन कभी सोचा है कि सूर्य भगवान पूर्व से पश्चिम पहले कहते थे, और आज भी यही बात है कि एक ही दिशा में पूर्व से पश्चिम ही जाते रहते हैं, क्या वो बोर नहीं होते? कभी कल्पना करो कि उनका क्या त्याग है इस सृष्टि पृथ्वी के लिए।
क्या बात है, क्या अच्छी बात, अच्छी,
कि कल अचानक सूर्य भगवान से मुलाकात हुई, क्योंकि पृथ्वी घूम रही थी इसलिए चलते चलते बात हुई। चरणों में प्रणाम करके मैंने पूछा, हे सूर्य देव, आकाश में घूमने का क्या आपका एक ही रूटीन है? कभी बोरियत फील करो तो नीचे आ जाना, हमारे पास बहुत बड़ी जमीन है।
हाँ भाई वाह, आहा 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 आहा, वाह
कभी बोरियत फील करो तो नीचे आ जाना, हमारे पास बहुत बड़ी जमीन है। अभी पिछले दिनों आमिर खान भी तारे जमी पे लाए थे, अभी पिछले दिनों आमिर खान भी तारे जमी पे लाए थे, शायद रात का समय रहा होगा इसलिए आपको वहीं छोड़ आए थे।
भाई वाह, आहा आहा आहा, हाय हाय, वाह वाह
खैर कोई बात नहीं, सौर मंडल मित्रों सहित जब कभी पृथ्वी पर आएंगे, आप हास्य का आनंद लेना, सौर मंडल मित्रों सहित जब कभी आप पृथ्वी पर आएंगे तो मैं आपको भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाला day and night cricket match दिखाऊंगा।
भाई वाह, भाई वाह वाह वाह, आहा,
मुझे बड़ा मजा आएगा, मुझे बड़ा मजा आएगा जब आपकी वजह से वो day and night match day and day रह जाएगा।
<laughs> ये क्या बात है,
वैसे रोशनी की कमी के कारण कई बार मैच रद्द करने पड़े हैं।
हम्म,
ये इतिहास का पहला मैच होगा जो तेज रोशनी के कारण रोक दिया जाएगा।
क्या बात है भाई, वाह, वाह,
और मुझे बड़ा खलेगा प्रभु यदि आपको वहां टोक दिया जाएगा, इसलिए काम करना, मैच के दौरान यदि बारिश आ जाए तो पिच का सारा पानी सोख लेना।
क्या बात है, वाह।
खिलाड़ियों के लिए मैदान पर जब कोल्ड ड्रिंक लाएं उस टाइम अपने आप को रोक लेना, कभी कोल्ड ड्रिंक खींच ले भगवान तुम उनकी, उस टाइम अपने आप को।
<laughs> भाई वाह, भाई वाह, आहा आहा।
और वैसे इंटरवल में, वैसे इंटरवल में खाने के लिए हम घर से कच्ची मक्का ले जाएंगे और आपके चरणों से छुआ छुआ के पॉपकॉर्न बना के खाएंगे।
आहा, ओहो, आय हाय भाई वाह, तालियां भाई, क्या खूबसूरत सोच है, वाह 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 सर, तालियां थोड़ी, आहा जोरदार।
हम घर से कच्ची मक्का ले जाएंगे और आपके चरणों से छुआ छुआ के पॉपकॉर्न बना के खाएंगे। और मैंने तो ये सुना है मैच देखने पाकिस्तान के राष्ट्रपति भी आएंगे।
हम्म,
मैंने तो सुना है मैच देखने पाकिस्तान के राष्ट्रपति भी आएंगे। आतंकवाद और कश्मीर और चीन मुद्दे पर आप उसे जरा संस्कृत में समझा देना, क्योंकि हिंदी उसके समझ में आती नहीं है, अंग्रेजी उसको आती नहीं है।
संस्कृत में। <laughs>
आप उसे जरा संस्कृत में समझा देना, मान जाए तो ठीक है, वरना अपने शरीर का थोड़ा सा हिस्सा उसके बिठा देना।
आहा। <laughs> भाई अच्छी बात है भाई, वाह।
उसे भी पता चल जाए कि भारत में कुछ तो खास है जो सारी कायनात उसके साथ है।
क्या बात है, वाह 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 वाह, आहा आहा, वाह वाह,
उसे भी पता चल जाए कि भारत में कुछ तो खास है जो सारी कायनात उसके साथ है। हे प्रभु, आप अकेले ऐसे भगवान हैं जो प्रत्यक्ष रूप से दिखाई पड़ जाते हैं। अन्य देवों के दर्शन करने हों तो साहब कई कई जन्म लग जाते हैं अन्य देवों के।
क्या बात है, क्या बात है,
और आप, आप, आपकी नजर में ना कोई हिंदू है, आप अकेले ऐसे भगवान हैं, ना आपकी नजर में ना कोई हिंदू है ना कोई मुसलमान है। हे प्रभु, अच्छा अब मैं चलता हूं, फिर कभी आऊंगा, आपसे पहले मैं निकल लूं, वरना अंधेरे में अपना घर नहीं ढूंढ पाऊंगा, घर नहीं ढूंढ पाऊंगा।
क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत शानदार, जोरदार तालियां एक बार अनिल अग्रवंशी जी के शानदार काव्य पाठ के लिए।
नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, नमस्कार।
और अनिल जी बहुत बहुत धन्यवाद, माहौल खुशनुमा बनाया, रंगीन बनाया, और जो कविता का एक मोटिव होता है संदेश देना, समाज को जागरूक करना हास्य के माध्यम से, वो अनिल जी ने किया। हम बहुत बहुत धन्यवाद उनका करना चाहेंगे, शानदार माहौल बनाया। और चूंकि होली की मस्ती है, होली का आनंद है, और हास्य हो, ठहाका हो, तालियां हो, और फिर ऐसे में होली की बात ना हो तो अधूरा लगता है। तो चलिए समाज के बीच से समाज की बात को निकालकर हास्य में पिरोकर हम ही तक पहुंचाने वाले एक ऐसे बेहतरीन कवि का स्वागत करते हैं। हमारे साथ हमारे बीच महेंद्र अजनबी जी। मैंने पहले भी कहा अजनबी सिर्फ नाम है, जब काव्य पाठ आप उनका सुनेंगे तो आपको ये महसूस होगा कि कितने अपने हैं। तो चलिए स्वागत करते हैं ऐसे अपने कवि का, महेंद्र अजनबी जी हमारे बीच मौजूद है। सर MH One Prime पर बहुत बहुत स्वागत, जोरदार तालियों से हम स्वागत करेंगे।
मैं होली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं आपको और ईश्वर से कामना करता हूं कि पूरा वर्ष जो देश ने और दुनिया ने कोरोना के काल में भुगता है वो स्थिति अब आगे ना आए। वैक्सीन हमारी आ चुकी है, जिसके लिए हम अपने वैज्ञानिकों को बहुत बहुत बधाई देते हैं। वो एक बार तालियां उनके लिए बजनी चाहिए।
बड़ी बात, वाह।
हमारा देश वैक्सीन के मामले में आत्मनिर्भर बन गया है। पूरी दुनिया में डेढ़ सौ देशों को वो वैक्सीन दे रहा है। कोरोना से हम लोग काफ़ी प्रताड़ित हुए हैं, लगभग पूरा साल हम लोग घर पे बैठे रहे।
जी,
अ, दो पंक्तियां मैं कोरोना को लानत देते हुए पढ़ना चाहता हूँ।
स्वागत, लानत देते हुए।
लानत दे, देते हैं तो कहते हैं कशीदा पढ़ना, किसी के को लानत भेजते हुए।
जी जी,
ए कोरोना क्या कशीदा पढ़ूं मैं तेरी शान में, ए कोरोना क्या कशीदा पढ़ूं मैं तेरी शान में, ग्यारह महीने गुजार दिए निक्कर और बनियान में।
हाँ <laughs> भाई वाह, क्या सच्ची तस्वीर है भाई, वाह वाह वाह।
अब जब इस, इस कोरोना ने इतनी बुरी स्थिति कर दी, और आप सभी को, को प्रणाम करते हुए आपसे निवेदन करता हूं, मेरे स्वागत में दोबारा जोरदार तालियां बजाएं।
हाँ
तालियां इसलिए बजवा रहा हूँ क्योंकि बाद में भरोसा नहीं है।
भाई वाह।
एक दो छोटी छोटी कविताएं मैं भी आपको सुनाऊंगा, पसंद आएंगी ठीक है, नहीं तो तीन चार और सुनाऊंगा। कि एक कवि सम्मेलन में श्रोताओं ने इस कदर हूट कर डाला कि हादसे से मेरी यादों का निकल गया दिवाला।
हम्म। हम्म।
तब से बिना निमंत्रण के ही हर प्रोग्राम में पहुंच जाता हूं। हालत इतनी खराब है, जहां भी लोगों की भीड़ जुटी दिखती है कवि सम्मेलन समझकर घुस जाता हूं। आज भी यही सोच के आया हुआ हूं मैं इस कॉलेज में, जहां भी लोगों की भीड़ जुटी दिखती है कवि सम्मेलन समझकर घुस जाता हूं।
भाई वाह।
कभी तो अपने स्कूल जाकर बच्चों को कविताएं सुनाने लगता हूं, कभी मंच से ही श्रोताओं को हिस्ट्री पढ़ाने लगता हूं। एक बार तो गजब बड़ा कर दिया, जो श्रोता लेट आए थे मैंने उन्हें कुर्सी पर ही खड़ा कर दिया। अपने बिगड़े हालात, तालियां बजाओ तो मन से बजाओ।
भाई वाह।
अपने बिगड़े हालात का ज़्यादा बयान क्या करना है, मुझे ये भी ध्यान नहीं रह पाता कितनी देर पढ़ना है। एक जगह तो मैं पढ़ता गया पढ़ता गया, एक घंटा डेढ़ घंटा, श्रोता बोर हो गए। मैंने बाद में सबसे माफ़ी मांगी, मैंने कहा माफ़ करना दोस्तों, आज मेरे हाथ में घड़ी नहीं थी। एक, एक श्रोता खड़ा होकर बोला पीछे कैलेंडर लगा हुआ था, वही देख लेता।
भाई वाह, भाई वाह।
मुझे मुझे ये भी ध्यान नहीं रह पाता कितनी देर पढ़ना है, बात हो गई है काबिले गौर की, मुझे ये भी ध्यान नहीं रह पाता अपनी ही पढ़ रहा हूँ या किसी और की। पूरे दिमाग में हेरा फेरी है कि जब कोई और पढ़ता है पढ़ता है और जमता है तब लगता है यार ये कविता तो मेरी है।
आहा, आहा।
अब सही बता रहा हूँ, इस मंच से जितनी अच्छी अच्छी कविताएं पढ़ी जाएंगी सब मेरी हैं। एक जगह मैंने जेब से कागज़ निकाल के पढ़ना शुरू किया, पाँच किलो आटा आधा किलो नमक टाटा, छः लाइफ बॉय ढाई सौ ग्राम चाय। एक श्रोता खड़ा हो गया करके हाय, बोले हद हो गई है डिसिप्लिन के अनुशासन की, कविता सुना रहे हो या लिस्ट अपने घर के राशन की। दूसरा, और अगली पंक्ति पर आप सभी की तालियां चाहता हूँ। दूसरा श्रोता बोला इसे ही सुनाया जाओ, वाह वाह इरशाद इरशाद, घर पर और क्या क्या ले जाना हम सब भी कर लेंगे याद।
भाई वाह, आहा, भाई वाह, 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 भाई वाह।
वैसे वैसे मियाँ आप किस फरेब में हैं, ऐसी एक एक कविता तो हम सबकी जेब में है। अच्छा, घर वाले भी मुझसे कुछ नहीं कहते हैं क्योंकि मैंने एक दिन अपनी पत्नी से पूछ लिया था ये घर में महेंद्र अजनबी कौन है जिसके रोज़ रोज़ फ़ोन आते रहते हैं। दाढ़ी बनाने के बाद एक बार तो और भी गजब कर दिया जब मैंने अपनी पत्नी से पूछा ये आईने में आदमी कौन था जिसकी मैं इतनी बढ़िया शेव कर गया। रात को सोते समय और भी लफड़े में रहता हूँ, मेरा कुत्ता तो आराम से बिस्तर पर सोता है, मैं पलंग के नीचे कूकू करता रहता हूँ।
भाई वाह, भाई वाह।
कुछ समझ नहीं पाता हूँ, पत्नी पुचकारते हुए उसे बुलाती है, दो मिलाते हुए मैं पहुँच जाता हूँ। फुर्ती का ऐसा प्रमाण देता हूँ, वो रोटी उसे डालती है, पहले मैं लपक लेता हूँ। सवाल खड़े हो गए हैं रोज अनबुझे, मुझे यही पता नहीं लग पा रहा है भूलने की बीमारी मेरे कुत्ते को लगी है या मुझे।
भाई अच्छी बात है, वाह वाह वाह।
और दोस्तों भूलने का आलम यह है, तेल हाथ में लिया सर पे मलना भूल गए, कुर्सी पर बैठे तो उठना भूल गए, चौराहे पर खड़े हुए तो चलना भूल गए। और भूलने पर बहुत नई बात कहने जा रहा हूँ, आप सभी की तालियां चाहता हूँ। चौराहे पर खड़े हुए चलना भूल गए। और दोस्तों गंजे भी इसलिए हो गए क्योंकि मेरे सर के बाल उगना भूल गए।
भाई वाह, आहा आहा आहा, क्या बात है भाई, वाह वाह वाह।
पत्नी बोली एक बार मेरे भरतार हेल्प करा दो, गीले कपड़े ऊपर फैला दो। ऊपर जाते ही दिमाग भटक गया, मैंने कपड़े तो चारपाई पर पटके, खुद तार पर लटक गया।
<laughs>
टूट गई टांग, डॉक्टर आया, पलस्तर चढ़ाया, डॉक्टर भी था होशियार, भुलक्कड़ों का सरदार, गजब ही ढा दिया, टूटी दाईं टांग थी, पलस्तर बाईं पर चढ़ा दिया।
वाह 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 वाह।
और दोस्तों भूलने पर इससे बड़ी बात कोई कह नहीं सकता जो मैं कहने जा रहा हूँ।
भाई क्या बात है भाई, जोरदार तालियां, वाह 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 वाह,
<laughs> लेकिन दोस्तों लेकिन दोस्तों मेरे भूलने पर ज़्यादा मत जाइए, कविता समाप्त हो गई है, तालियां बजाइए।
क्या बात है, वाह वाह।
लेकिन लेकिन दोस्तों कविता तो शुरू होती है अब। मैं ही नहीं, ये सारे कवि, आप आप और हम सब, हम सब न जाने किन ख्यालों में झूले हुए हैं, हम सभी कुछ न कुछ भूले हुए हैं।
वाह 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 वाह।
हम सब न जाने किन ख्यालों में झूले हुए हैं, हम सभी कुछ ना कुछ भूले हुए हैं। हम भूल गए हैं आपस का प्यार, हम भूल गए हैं मेहमान का सत्कार, आए दिन टूटने वाले घर बार, हम भूल गए हैं संयुक्त परिवार। और बता रहा हूँ आपको घर घर का संताप, पत्नी आते ही लोग भूल जाते हैं माँ बाप, लोग भूल जाते हैं किसी का एहसान, लोग भूल जाते हैं अपना दीनो ईमान, लोग भूल जाते हैं बीमार माँ की दवा, हम सब भूल चुके गांव की ताज़ा हवा।
आहा।
और हाय रे टीवी की ऐसी रवानी, बच्चे सब भूल चले दादी नानी की कहानी।
आहा आहा, भाई क्या बात है, वाह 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 वाह।
हाय रे टीवी की ऐसी रवानी, बच्चे सब भूल चले दादी नानी की कहानी। राजनीति के हो चले खौफनाक इरादे, नेता जीतते ही भूल गए अपने किए वादे। नफरत का चढ़ चुका ऐसा जुनून है, हम सब भूल गए कि सबका एक जैसा खून है। और दोस्तों कहने को अब कुछ भी नहीं है शेष, भूलों की इस भूल भुलैया में हम सब भूलते जा रहे हैं अपना देश, हम सब भूलते जा रहे हैं अपना देश।
वाह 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 वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः आपको होली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार।
बहुत आभार महेंद्र अजनबी जी के लिए एक बार जोरदार तालियां। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जितना मन से उन्होंने सुनाया उतने मन से ही हम सबने उनके काव्य पाठ को आनंद के साथ सुना है। बहुत बहुत धन्यवाद तमाम कवियों का, बहुत बहुत इस्तकबाल हम करते हैं। और इस बीच अब आगे बढ़ते हैं, समय अपनी चरम सीमा पर पहुंच गया है, हमारा प्रोग्राम भी कामयाबी के उस शिखर पर है जहां से अब लौट पाना मुमकिन नहीं है। और ये त्यौहार भी ऐसा है जो दिल से दिलों को मिलाता है, मस्ती और उमंग लेकर आता है। कहीं पिचकारियां हैं, कहीं गुलाल है, कहीं रंगों की बौछार है, और ऐसे में आपका और हमारा यानी MH One Prime का और हमारे दर्शकों का प्यार है। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और देश के ऐसे वरिष्ठ कवि को मैं आवाज़ देना चाहती हूँ जिनकी उपस्थिति अपने आप में बड़े गर्व की बात है और MH One चैनल के माध्यम से, MH One Prime के माध्यम से आज होली के शानदार कवि सम्मेलन में हमारे बीच मौजूद हैं आदरणीय यूसुफ भारद्वाज जी। चलिए स्वागत करते हैं, एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करेंगे। आदरणीय यूसुफ भारद्वाज जी हमारे बीच हैं, एक बार तालियों से स्वागत करेंगे यूसुफ भारद्वाज जी का।
पहली विशेषता तो यह है कि हरियाणा का आदमी कभी भी कड़वा नहीं बोलता जी,
भाई वाह, भाई वाह, भाई वाह,
क्योंकि वो कड़वा खाता ही नहीं। हम कड़वा चीज को नहीं खाते। वो एक के बुखार चढ़ गया तो डॉक्टर साहब के पास गया। जब डॉक्टर साहब दवाई लिखने लगे तो हमारा हरियाणा का आदमी बोला, मेरा डॉक्टर साहब है, कड़वी दवाई मत लिखियो।
भाई वाह,
डॉक्टर भी हरियाणा का था, ने बोला घेवर लिख दूं।
भाई वाह, भाई वाह, भाई वाह, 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 वाह,
ये आनंद है जी हमारा, हम किसी टेंशन में नहीं रहते।
घेवर लिख दूं।
एक और चले गया किसी के मेहमान, वहां लड़के ने पूछ लिया, बोला ताऊ खीर खाओगा कि हलवा? ताऊ बोला क्यों, तेरे घर में एक एक कटोरी है
भाई वाह, भाई वाह, भाई जिंदाबाद, भाई वाह, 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 वाह।
ना। बोला ताऊ कटोरी तो बहुत है। फिर बोला दोनों लिया, खीर भी खाऊंगा और हलवा भी खाऊंगा, तो मीठा खाना है। बच्चे बड़े तेज हमारे, छेड़ दो ना। एक बच्चे की दादी का बर्थडे था, तो उसके पिताजी ने पूछ लिया, बोला बेटा कल तुम्हारी दादी का बर्थडे है, तुम दादी को क्या गिफ्ट दोगे? अब बच्चा ने बोला जी फुटबॉल दूंगा।
फुटबॉल,
उसका बाप बोला बेटा तेरी दादी की उम्र फुटबॉल खेलने की है। नहीं बोला क्यों? पिछले महीने मेरा बर्थडे था, मेरी दादी ने मेरे को गीता भेंट करी थी,
भाई वाह, भाई वाह, भाई तालियां बजती रहे, वाह, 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 आहा, आहा,
तो हम पूरा बदला ले लेते हैं। एक मैं आप में बताऊं, बहुत अच्छा हम जानते हैं किस तरह से काम निकालते हैं।
आहा। गीता,
ज़्यादातर आपने देखा होगा यहाँ हरियाणा के पुलिस के जितने भी, ज़्यादातर हरियाणा के आदमी पुलिस में।
तो हमारे गांव का भी एक पुलिस में यहाँ सिपाही है, वो उसको छुट्टी चाहिए थी जी।
जी।
वो एस एच ओ के पास गया, एस एच ओ ने कहा भाई छुट्टी नहीं मिलेगी। तो उसने बताया साहब मिला बहुत ज़रूरी काम है, मैंने बात बढ़ना है, छुट्टी तो चाहिए। बोला नहीं छुट्टी नहीं मिलेगी। बोला जी चाहिए, मैंने जाना है। बोला अच्छा। तो उसने मजाक कर लिया जी एस एच ओ ने कि एक सवाल पूछूंगा, अगर तू उसका जवाब दे देगा तो तेरे को छुट्टी मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी।
<laughs>
अब उसने वो एक इंटरनेशनल सवाल पूछा जी।
इंटरनेशनल?
हाँ, आपको भी पता होगा उस सवाल का, सारी दुनिया को पता है कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा। अब ये एस एच ओ ने हमारे हरियाणा के सिपाही से सवाल पूछ लिया और जवाब ठीक होगा तो उसको छुट्टी मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी।
जी।
बोला बता कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा?
<laughs>
न्यू बोला जी बाहुबली ने कटप्पा को छुट्टी नहीं दी होगी।
आहा भाई वाह, भाई जिंदाबाद, भाई जिंदाबाद, भाई वाह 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 वाह, आहा।
न्यू बोला तेरे को कितनी चाहिए? ये आनंद है जी हमारा।
आहा।
हम किसी टेंशन में किसी में नहीं रहते बिल्कुल भी। मौत से जीना सीखो बस। हम, हम जीते हैं जी, बुद्धि का कम से कम प्रयोग करते हैं। ये वास्तविकता है, कम से कम प्रयोग करो बुद्धि का अगर सुखी रहना है तो।
अच्छा।
ज्यादा ज्ञान से कोई आदमी सुखी नहीं होता है कि ग्रंथ पढ़ लिए, वो कई लैंग्वेज पढ़ लिए, कई कुछ पढ़ लिया, उससे कोई सुख नहीं मिलने वाला। मैं आपको बताऊंगा, हमारा हरियाणा का एक आदमी खड़ा था, एक अंग्रेज आ गया, उसने अंग्रेजी में रास्ता पूछा। अब उनको अंग्रेजी आती नहीं तो वो चुपचाप खड़े रहे। फिर उन्होंने फ्रेंच में पूछा, अब जिसको अंग्रेजी नहीं आती वो फ्रेंच के जाने। फिर उन्होंने जर्मन में पूछा, फिर रशियन में पूछा, चार भाषाओं में रास्ता पूछा जी। अब उनको एक भी नहीं आती थी, वो चुपचाप खड़े रहे। अंग्रेज चला गया तो एक बोला दूसरे से, भाई एक बात बताऊं, हर आदमी को कोई ना कोई एक विदेशी भाषा जरूर सीखनी चाहिए, वक्त पर काम आ जाती है।
हम्म।
दूसरा बोलिया, उस साले ने चार सीख रखी थी,
<laughs> भाई वाह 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 वाह,
आई बोला साले की कोई सी काम है।
भाई वाह, <laughs>
तो ये ज्यादा ज्ञान प्राप्त करने से कोई ज्यादा सुख, सुख नहीं मिलता जी, पता ना आपको।
भाई वाह, आहा आहा, वाह वाह भाई शानदार, आहा आहा वाह।
मैं बताऊँ, छो-, थोड़ी सी टाइम हम अपना कर लेते हैं, छो-, थोड़े से शब्दों में। आगे गया वो, देखना दो तीन शब्दों में रास्ता बता दिया हमारा हरियाणा का आदमी ने अंग्रेजी में। उसने फिर अंग्रेजी में रास्ता पूछा, ये हरियाणा वाला को तो पता ही नहीं पूछ के रहा है, फिर भी उसको जवाब दिया। न्यू बोला go straight then ask again.
भाई वाह, आहा।
दो शब्दों में जवाब दे दिया उसका। तो कोई जरूरत नहीं जी ज़्यादा ज्ञान की, दुखी रहने की, आराम से आप अपना जीवन व्यतीत कर सकते हो। लेकिन नहीं दुखी रहना मेरे समझ में नहीं आता यो। पहले आदमी, मैं बताऊं आपको, जीवन के अंदर टेंशन बहुत कम थी, आज टेंशन में जीवन बहुत कम रह रहा है।
भाई वाह, भाई वाह, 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 आहा।
जिसने देखो वो दुखी। मेरे तो यूं नहीं समझ में आता या सुखी जो है, खुशी किसके साथ भागी यूं नहीं पता चलता। सारे टेंशन में, प्रेशर में, डिप्रेशन में, और प्रेशर डिप्रेशन की चीज का खुश कैसे रहे, बन्यू टिंडा से मुंह बनाए बैठे रहोगे
आहा, आहा। टिंडे, टिंडे सा।
तो खुशी मिलेगी क्या?
भाई वाह, आहा,
खुश चेहरा तो ठीक बना सकते हो ना आप, अपना रख सकते हो। अब हंसने की खुद को हिम्मत नहीं आदमी में, इकट्ठा करते का हास्य कवि बुला लो, वो हमने थोड़ी देर हंसा के चले जाएंगे। यानी अपने आप हंसने के भी आप लोगों के अंदर, हम लोगों के अंदर ताकत नहीं रही है, दिक्कत हो रही है बड़ी।
क्या बात है, वाह, क्या बड़ी बात है, वाह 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 वाह।
चेहरा ठीक होना चाहिए। अब चेहरे दो ही हैं जिस देश में, एक तो है फेसबुक का चेहरा, आपने देखा होगा फेसबुक का, मेरे जैसा बयासी साल का बूढ़ा भी चालीस बयालीस साल का लगेगा, यानी फिफ्टी फिफ्टी होगा उसमें।
हम्म।
और बुढ़िया तो बीस बाईस साल की दिखेगी उसमें, और तो ट्वेंटी ट्वेंटी हो रही है। एक ये चेहरा है फेसबुक का, और एक चेहरा है जी आधार कार्ड का। देखे आपने अपना आधार कार्ड का क्या देखे चेहरा?
<laughs> देखा नहीं जाता बिल्कुल भी।
उसके नीचे न्यू लिखना बाकी रह रहा है कि इस लाश को पहचानिए।
<laughs>
तुझे कभी भी आधार कार्ड जैसा चेहरा बना के मत बैठा करो, चेहरा हो तो फेसबुक चेहरा होना चाहिए, क्योंकि हर मर्ज का इलाज नहीं है दवा खाने में।
आहा, क्या बात है, वाह भाई, अच्छी बातों पे अच्छी तालियां आनी चाहिए।
कुछ दर्द तो ठीक हो जाते हैं केवल मुस्कुराने।
कवि सम्मेलनों की ये जरूरत है।
कि हर मर्ज का इलाज नहीं है दवा खाने में, कुछ दर्द तो ठीक हो जाते हैं केवल मुस्कुराने।
वाह, मुस्कुराने में क्या बात है, वाह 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 वाह, आहा आहा।
मुस्कुराइए, मुस्कुराते रहिए, के बिगाड़ लेगा तेरा कोई। अच्छा आप मुस्कुराओगे तो अगले के टेंशन हो जाएगी कि ये साला खुश कैसे है।
<laughs>
अंत में ये मैं एक छोटी सी बस हो गया काम, एक होली पर चार लाइन आपको सुनाना हूँ कि मोहब्बत रंग बन जाए, नजर पिचकारी हो जाए।
जी स्वागत है। आहा आहा
मोहब्बत रंग बन जाए, नजर पिचकारी हो जाए, पड़े जिस पर नजर से रंग वही से प्यारी हो जाए।
आय हाय, आहा आहा आहा। आहा।
मोहब्बत रंग बन जाए, नजर पिचकारी हो जाए, पड़े जिस पर नजर से रंग वही से प्यारी हो जाए। हर हिंदुस्तानी को होली ये पैगाम देती है कि होली पर तो अपनी दुश्मन से भी यारी हो जाए, दुश्मन से भी यारी हो जाए। ये वास्तविकता ये है जी। मैंने ये पढ़ी, आपने अच्छी लगी, ताली बजाई, लेकिन ये सिर्फ ताली बजाने के लिए पढ़ी थी।
क्या बात है दादा,
नहीं, इनमें से कोई चीज आज नहीं हो रही साहब। मोहब्बत रंग के बनेगी, मोहब्बत है ही नहीं, रंग क्या बनेगा उसका? मोहब्बत नाम की चीज नहीं। ये प्यार, मोहब्बत, इश्क, वफा, ये सारी प्राचीन बीमारियां हैं। ये कोरोना से भी ज्यादा पुरानी बीमारी वही है, बिल्कुल वैसी ही। कोई सुख नहीं प्यार में, कोई सुख देखा, कोई गीत गात सुना, किसी ने सुना नहीं प्यार का गीत, निरे दुख रोएंगे। जुदाई का डर, बे-, बेवफाई का डर, तन्हाई का डर, निरा डर भरा रहे।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
और घर वाले ना पता लग जाए तो पिटाई का डर। सिवाय डर के इस प्यार में और कुछ नहीं, बिना मतलब की हुआ।
कुछ नहीं।
और बात किसी करेंगे, वो एक छोरा हमारा मालूम कर रहा था, लड़की खड़ी पेड़ के नीचे, उसने कह रहा तेरी आंखें में मने पूरी सारा शहर दिखाई दे। बात इसी से करेंगे, बोला तेरी आंखें में मने पूरा शहर दिखाई दे है। एक हरियाणा का मोटरसाइकिल बजावा था, उन्होंने फट मोटरसाइकिल रोकी, न्यू बोला रे भाई इसकी आंखें में देखिए, अगले चौराहे पर मास्क चेकिंग वाले तो नहीं खड़े हैं।
<laughs> भाई दादा जिंदाबाद, वाह वाह यूसुफ जी, वाह वाह वाह, जिंदाबाद, वाह वाह वाह।
बिना मतलब की बात। एक और था जी, एक छोरी हरियाणा की थी, हमारा छोरा पता नहीं कड़ गया था, यूं करा तेरी देखो बात क्या करते हैं कि तेरी यादों के पत्थर जो मेरे दिल में पड़े हैं वो दर्द कर रहे हैं।
हाँ। <laughs>
तेरी यादों के पत्थर जो मेरे दिल में पड़े हैं वो याद दर्द कर रहे हैं।
दर्द कर रहे हैं।
छोरी हरियाणा की थी, निवली बाहर काट के फेंक दे उनने,
<laughs>
नहीं तो वो सरक सरक के तेरी किडनी में चले जाए
आहा भाई दादा वाह वाह वाह।
और फिर इनका निकालना मुश्किल हो जाएगा। बोला बिना मतलब की बातें करूँ बताओ क्या करूँ।
मैं नाभित में से हूँ, बीस साल और जीऊँगा, टाइम थोड़ा और
<laughs> दादा आप 200 साल और जियोगे। तालियां दादा के लिए, यूसुफ जी के लिए। आप शतायु हो, दीर्घायु हो।
तो मैं अंत में एक प्यार की थोड़ी दो चलन है कि प्यार का मामला बड़ा क्लासिक होता है साहब। प्यार का मामला बड़ा क्लासिक होता है और प्यार करने वाला आदमी मानसिक होता है।
<laughs> मान
प्यार का मामला बड़ा क्लासिक होता है और प्यार करने वाला आदमी मानसिक होता है। मैंने अच्छे अच्छे प्रेमियों में रासायनिक परिवर्तन होते देखा है।
आय हाय रासायनिक, क्या बात है,
मैंने अच्छे अच्छे प्रेमियों में रासायनिक परिवर्तन होते देखा है।
होते देखा।
बड़े बड़ों को घर में रसोई में बर्तन धोते देखा है।
<laughs> क्या बात है दादा, वाह वाह वाह,
और प्यार किया नहीं जाता, खुद ब खुद हो जाता है। प्यार किया नहीं जाता, खुद ब खुद हो जाता है। सच्चे मन से करो तो आदमी शुद्ध हो जाता है और समाज में फैलाओ तो आदमी गौतम बुद्ध हो जाता है।
आहा, वाह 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 वाह,
बुद्धम शरणम गच्छामि, प्यार शरणम गच्छामि, प्यार शरणम गच्छामि।
क्या बात है दादा, वाह वाह।
बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहती हूँ एक बार जोरदार तालियों से हम अपने कवियों का स्वागत करेंगे और जिस तरह से उन्होंने यहाँ पर अपनी उपस्थिति दी है MH One Prime पर, ये खूबसूरत माहौल, ये खूबसूरत शाम सजाई है जिसके माध्यम से हम होली के आज इस पावन दिन पर हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, खिलखिला रहे हैं और महाराजा अग्रसेन के इस कॉलेज में वाकई उनकी सोच को भी आगे लेकर जा रहे हैं कि खुशियां फैलाओ, खुशियां बांटो, दिल से दिल को मिलाओ। उनकी ये सोच को हम सिद्ध करने की कोशिश कर रहे हैं। समाज में खुशी रहे, लेकिन इसी के साथ साथ इतना भी कहूँगी कि कोरोना का समय है, इसलिए जितना हो सके उतना बचकर रहें, मास्क पहनकर रहें, लो, लोगों से दूरी बनाकर रखें। ऐसी होली मनाएं जो दिल से दिल को जोड़े, हाथ भले ही मिले ना मिले लेकिन दिलों को मिलाते रहिए और इसी तरह से MH One Prime के माध्यम से होली को मनाते रहिए, खुश रहिए और हमेशा अपने आप को उन्मुक्त रखिए, जीवंत रखिए। मेरा भी जी कराए इतने अच्छे श्रोता के बीच में कुछ पंक्तियां मैं पहुंचाऊं। तमाम आदरणीय महनीय बड़े नाम यहाँ बैठे हैं मंच पर भी। इजाज़त चाहते हुए आप सबसे चार पंक्तियां, क्योंकि हंसने मुस्कुराने की बात की और हंसना मुस्कुराना मोहब्बत के बिना बिल्कुल मुमकिन नहीं है। हालांकि यूसुफ जी बैठे हैं, बार बार मैंने कहा वो बुजुर्ग हैं, लेकिन यकीन जानिए वो दिल से सबसे युवा कवि हैं यहाँ के, तो उनका बहुत बहुत अभिनंदन करती हूँ। चार पंक्तियाँ पढ़ती हूँ, सुनेगा आपकी तालियां, युवा यहाँ बैठे हैं, आपकी तालियां, आपका समर्थन मुझे मिलता रहे। सर पढ़ती हूँ इजाज़त चाहते हुए। यहाँ से थोड़ी देर में हम विदा लेकर चले जाएंगे अपने अपने गंतव्य तक जहां सबको जाना है। उन पंक्तियों को जाने से पहले आप तक सौंपती हूँ, सुनेगा। शानदार श्रोता, शानदार कवि सम्मेलन और MH One Prime की ये खूबसूरत प्रस्तुति।
कि तुमसे बिछड़ी तो ऐसा लगता है। <laughs> मेरा काम है कार्यक्रम को बहुत ही शानदार करना, इसलिए तालियों की थाप आती रहे, अच्छा लगेगा। पढ़ती हूँ सुनेगा, यहाँ से जाएंगे कैसा महसूस होगा वो इन पंक्तियों में कहती हूँ। सर पढ़ती हूँ सुनेगा, अनिल जी सुनिए। कि तुमसे बिछड़ी तो ऐसा लगता है, तुमसे बिछड़ी तो ऐसा लगता है, डोर सांसों की टूट जाएगी, डोर सांसों की टूट जाएगी, रूठ जाओगे तुम अगर मुझसे, जिंदगी मेरी रूठ जाएगी, जिंदगी मेरी रूठ जाएगी।
क्या बात है, वाह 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 वाह,
और पंक्तियां पढ़ती हूँ जब प्रेम में गिरफ्तार होते हैं। हालांकि आप असहज ना होइए, क्योंकि मैं जानती हूँ यहाँ नौजवान हैं तो भूतपूर्व नौजवान भी हैं, भले ही अभी मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो, लेकिन बुझी चिंगारी ज़रूर दिल में होगी, कभी मोहब्बत ज़रूर की होगी।
बहुत अच्छा।
पंक्तियाँ पढ़ती हूँ सुनेगा कि मेरे हम सफर जरा सुन ले।
आहा,
नौजवान अमल करें और बुजुर्ग सिर्फ सुने, अमल ना करें। पंक्तियां पढ़ती हूँ सुनेगा कि ऐ मेरे हम सफर जरा सुन ले, ख्वाब जीवन के कुछ नए बुन ले, मेरी खुशबू से गर महकना है, तू मुझे अपना हम सफर चुन ले, तू मुझे अपना हम सफर चुन ले।
क्या बात है, वाह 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 वाह, क्या बात है खुशबू जी, वाह वाह वाह,
और होली की बात हो, प्रीत की बात हो, बात हो, मनोहार की बात हो, और ऐसे दो दिलों का जिक्र ना हो जिनकी एक तस्वीर बनती है, जिनको जाना जाता है प्रेम के प्रतीक के रूप में, राधा और कृष्ण। और मेरी ये पंक्तियां हमारे तमाम बड़े नाम, मैं देखिए सर, मैं ऐसा प्रेम पढ़ती हूँ जो एक पिता अपनी पुत्री के साथ और एक भाई अपनी बहन के साथ बैठकर सुन सकता है, ऐसा प्रेम गाती हूँ। तब पंक्तियां पढ़ती हूँ सुनेगा कि प्रीत में तेरी मैं निखर जाऊं, खुशबू की तरह से बिखर जाऊं, तू अगर शाम बन के आए तो राधिका बन के मैं संवर जाऊं, राधिका बन के मैं संवर जाऊं, राधिका बन के मैं संवर जाऊं।
आहा, क्या बात है, वाह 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 वाह,
बहुत बहुत शुक्रिया सर। और मुझे उम्मीद है कि आज का ये काव्य पाठ, ये काव्य समारोह आप सबको बहुत अच्छा लगा होगा, आप सबका समय प्रसन्नता के साथ, मुस्कुराहट के साथ बीता होगा। इसी उम्मीद के साथ मैं तमाम कवियों का MH One Prime पर बहुत बहुत धन्यवाद भी करती हूँ कि सब समय निकालकर कोरोना के इस काल में यहाँ पर आए हैं। और चलते चलते फिर से कहना चाहूँगी कि कोरोना का समय है, आप थोड़ा सा दिशा निर्देशों का पालन कीजिएगा। अच्छी बात है, त्योहारों को हमें मनाना चाहिए प्रीत के साथ, मनोहार के साथ, उल्लास के साथ, लेकिन जितना ज़रूरी हो, क्योंकि कोरोना का काल है, हमें मास्क भी पहनना है, हमें दो गज दूरी का पालन भी करना है, भीड़ भी नहीं करनी है। और एक बार फिर से कहूँगी कि दिल से दिल को मिलाते रहिए, वो बेहद ज़रूरी है, हाथ भले ही मिले ना मिले। तो होली पर एक बार फिर से MH One Prime की तरफ से आपको बहुत बहुत ढेरों शुभकामनाएं। ये होली आपके जीवन में उत्साह लेकर आए, आनंद लेकर आए, रंगों की तरंगे लेकर आए और मिठाइयों जैसी खुशियाँ लेकर आए। और महाराजा अग्रसेन के इस प्रांगण में उपस्थित तमाम मैनेजमेंट के लोगों का भी धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने हमारा सहयोग किया, हमें यहाँ पर एक शानदार काव्य संध्या सजाने का हमें मौका दिया, इसके लिए एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद। और अंतिम आज के इस काव्य सफ़र की जो बहुत ही अहम बात है, क्योंकि अतिथि देवो भवा, जहाँ पर हमें अतिथियों का सम्मान करना है, हम चाहते हैं MH One Prime के माध्यम से एक स्मृति चिन्ह देकर हम अपने कवियों का सत्कार करेंगे। और इसके लिए हमारे बीच में हमारे चैनल के आ, हमारे प्रोग्राम के, हमारे न्यूज़ डिपार्टमेंट के डायरेक्टर शिवम छाबड़ा जी, मैं चाहती हूँ एक बार जोरदार तालियों से हम उनका भी स्वागत करेंगे। सबसे पहले मैं चाहती हूँ कि हमारे बीच यूसुफ भारद्वाज जी हैं, जिनको हम MH One Prime की तरफ से एक सप्रेम भेंट देकर हम उनका सत्कार करना चाहते हैं। महेंद्र अजनबी जी से भी मैं निवेदन करूंगी कि वो भी अपने सम्मान को ग्रहण करें। आज के इस काव्य संध्या को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाया। अनिल अग्रवंशी जी हमारे बीच उपस्थित हैं, एक बार पुनः हम जोरदार तालियों से उनका स्वागत और ये सप्रेम भेंट MH One Prime की तरफ से। शशि पांडे जी भी हमारे बीच हैं, हमारे बीच शिवम छाबड़ा जी हैं जो लगातार कवियों का सम्मान कर रहे हैं। दीपक सैनी जी बिल्कुल हमारे बीच हैं और बहुत बहुत आभार। और मेरे ख्याल से अंतिम उसमें और थोड़ी सी अगर ताकत आप में शेष हो तो मेरे लिए भी ताली बजा दीजिए। और मैं शिवम छाबड़ा जी से निवेदन करूंगी कि हमारे मोहन गर्ग जी हमारे बीच उपस्थित हैं, इस इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर महोदय हैं। सम्मान की इस प्रक्रिया में हम भी भागीदार बनेंगे अपनी तालियों के माध्यम से। बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए एक बार फिर से MH One Prime के माध्यम से आप सभी को होली की ढेरों शुभकामनाएं। ये होली आपके लिए मंगलमय रहे, आपके जीवन में रंग और तरंग लेकर आए, उत्साह लेकर आए। इसी उम्मीद के साथ हमारी आज की ये खूबसूरत जो प्रस्तुति है उसको हम विराम की ओर लेकर लेकर चलते हैं। तमाम कवियों का बहुत बहुत धन्यवाद, महाराजा अग्रसेन कॉलेज के तमाम मैनेजमेंट से जुड़े लोगों का हम धन्यवाद करते हैं। और आप घर पर इसी तरह गुजिया खाते रहिए, दही भल्लों का आनंद लेते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लेकिन कोरोना का पालन, कोरोना के दिशा निर्देशों का पालन जरूर कीजिएगा और देखते रहिएगा MH One Prime। दीजिए इजाजत, नमस्कार।